हूँ। तो चंद्रशेखर भैया बिहार राज्य के सुपौल जिले से है और भैया लंबे समय से मतलब लगभग तीस साल से समाज सेवा में अपनी अपना योगदान दे रहे हैं। भैया अभी यूएचबी से 2018 से जुड़े हुए हैं और शिक्षा, संस्कार, स्वास्थ्य, संयम और कौशी क्षेत्र की परिस्थिति को लेकर सेवा कार्य में अभी अपना समय बिता रहे हैं। तो भैया आप आमंत्रित हो, ओवर टू you.
जी सभी को नमस्ते। नियति मानवीय परंपरा के सभी प्रेरकों और यूएचबी टीम के प्रति कृतज्ञता। मेरा नाम चंद्रशेखर है। मैं बिहार राज्य के सुपौल में रहता हूँ और नेपाल से जो कोशी गिरती है भारत में, तो वो सुपौल में ही जो है ये गिरती है। परिवार में ये पत्नी है, दो बेटियाँ हैं, जो दोनों पंजाब विश्वविद्यालय में चंडीगढ़ में पीजी की छात्रा हैं। हमसे जो बड़े भैया हैं ये सेवानिवृत्त शिक्षक हैं, जो पंचकुला हरियाणा में रहते हैं। एमए करने के उपरांत लगातार मैं समाज सेवा में हूँ। अक्टूबर 2018 में जीवन विद्या की विषय वस्तु से प्रथम जो है मेरा परिचय हुआ था। तदुपरांत यूएचबी टीम से जुड़कर संबंधित विषय वस्तु को जानने और जीने का निरंतर जो है ये अभ्यास में लगा हुआ हूँ। अभ्यास और एक और दो में जो समझ बनी है और इस बीच में विगत जो साढ़े तीन महीने चार महीने में जो ध्यान गया है, तो अभ्यास एक में स्वयं के द्वारा स्वयं को देखने का जो क्रम है वो जारी है। अपनी कल्पनाशीलता में आशा, विचार, इच्छा को देख रहा हूं। अब अपना अधिक अधिकांश आशा पर ध्यान की गति भी बढ़ रही है, इसलिए आशा को लेकर पूर्व की तुलना में जो पहले परेशानी ज्यादा होती थी, अब उसमें काफी कमी जो है वो आ रही है। वर्तमान में भी कई ऐसे विचार आते हैं जो काफी समय और दिनों तक जो हैं वो वो रहते हैं। जिस तरह अभी बल्कि जहां मैं हूं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में, तो वहां लगभग नब्बे प्रतिशत घर का जो नक्शा है वो म्यूनिसिपैलिटी से पास नहीं है। तो इस बीच में मेरे एक मैंने एक एक पड़ोसी हैं, तो उन्होंने जो है वो शिकायत जो है वो दिया है कर कि मेरा घर जो है ये पास नहीं है। तो वो नगर पालिका ने जो हमें बुलाया था, तो लेकिन वो कोई बात नहीं, मैं सोचा कि वो नक्शा जो है ये मैं पास करवा लूं। लेकिन फिर उनका एक जो शोषण और दोहन का जो जाल है वो इतना जटिल है, तो उसको लेकर वर्तमान में भी जो है वो जो विचार है वो वो जो है वो चल रहा है। लेकिन जो भी विचार है उससे अब ज्यादा जो परेशान है वो नहीं जो है ये होता हूं। विचार में के साथ अब भाव पर जो है वो ध्यान जाते ही अपना जो समाधान है ये जो है ये कर पाता हूं। अपने आशा, विचार और इच्छा में स्वभाव या प्रभाव को भी देखने की जो जो गति है वो बढ़ रही है। ये देख रहा हूं कि मैं जो कोई यदि सूचना है तो किस प्रकार से, अब यही अभी जो मैं जिस वर्तमान समस्या में मैं हूं, जिस विचार में मैं, मैं ज्यादा मे, मेरा ध्यान जा रहा है, तो ये मैं देख रहा हूं ये बाहर का जो है ये ये प्रभाव है या कोई दबाव है, तो मैं कैसे स्वभाव में आकर के समाधानित हो जाऊं, इस पर मेरा ध्यान जो है वो काफी जो है ये बढ़ रहा है। अब अपना अधिकांश जो है आशा, विचार, इच्छा पर सजगता के साथ अपनी मान्यता या संस्कार को भी स्पष्ट देख पाता हूं। इससे अंतः नियोजन में मदद मिलती है। इसी दौरान स्वयं के द्वारा स्वयं को संगीत या अंतर्विरोध को स्पष्ट रूप में देखने की गति भी जो है वो बढ़ रही है। इससे स्वभाव में स्थित होने या परिमार्जन का अवसर जो है ये बार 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 हमें मिलता है। स्वयं के द्वारा स्वयं का शिक्षक और शिक्षण की यह सहज विधि जो है ये मुझे जो है ये लगती है। इस प्रक्रिया के लगातार अभ्यास से अपनी कल्पनाशीलता को व्यवस्थित कर संबंध, व्यवस्था, सह अस्तित्व के अर्थ में जीना आसान लग रहा है। अपने पूर्ववर्ती इच्छा, विचार, आशा में विरोध, अव्यवस्था, संघर्ष, गहरी मान्यता और जीने के अभ्यास पर गहराई में ध्यान जाने लगा है। और जितना ज्यादा ये ध्यान जा रहा है उतना जो है स्वत्व की जो गति है अर्थात स्वयं की जो व्यवस्था है इसको भी जो है उस पर ध्यान जा रहा है और स्वत्व में होने की गति भी जो है ये बढ़ रही है। अभ्यास दो, चैतन्य के द्वारा जीवन और शरीर की अलग-अलग वास्तविकता को देखने की गति भी बढ़ी है। मैं शरीर और मैं और शरीर के बीच होने वाली सूचना के आदान प्रदान अभ्यासों को भी देखने का विकास हो रहा है। विगत माह में कई महत्वपूर्ण संवेदनाओं और उसमें मैं की भूमिका को भी गहराई में देखने का अवसर मुझे मिला है। महत्वपूर्ण संवेदना पर निर्णय लेकर होश और बेहोश होकर अपने शरीर द्वारा किए गए कार्य व्यवहार को भी देखने का जो जो अवसर है, ये मिला है। संवेदना को मैं द्वारा पढ़कर उसे अर्थ देकर स्वभाव, गति या प्रभाव, दबाव को देख पाया हूँ। मैं और शरीर के बीच की दूरी में संस्कार और समझ के आधार पर प्रतिक्रिया और अनुक्रिया को भी गहराई में देखने का जो अवसर है, इस बीच में मिला है। विगत माह में कुछ ऐसी घटनाएँ घटी हैं जिनसे संवेदना के शरीर पर पड़ने वाले प्रभाव से सुखी दुखी होने का जो जो प्रभाव है, ये ये देख पाया हूँ। एक उदाहरण है कि एक सहरसा में मैं एक शादी समारोह में मेरा जाना बहुत आवश्यक था और उस शादी को संपन्न मैंने ही जो है ये ये जो है ये, ये करवाना था लड़की के के पक्ष से भी और लड़का के पक्ष से भी। तो मिथिला में जो है ये शादी में अन्य जो खर्च होता है तो उसकी तो कोई बात नहीं, लेकिन मांसाहार का चलन जो है ये बहुत ज़्यादा है। तो पहले मांसाहार के वक्त जो है, बल्कि 92 में मैं भी ये मांसाहारी था, लेकिन 92 के बाद मैं शाकाहार का जो है ये व्रत लिया था। तो जब मैं उस शादी समारोह में गया तो ये मांस खाते हुए जो है, जो मैंने देखा और जिस प्रकार से देखा, एक लगभग 80 वर्ष के जो वृद्ध हैं उनको भी खाते देखा, तो स्नेह का भाव तो मेरा उनके के जो प्रति है ये भी था, विरोध का भाव मुझमें नहीं आया, लेकिन संवेदना जो है उसको जो मैं खाते हुए देखा किस प्रकार से जीव चेतना में ये खाते हैं, तो उससे जो है वो थोड़ी असहजता का जो है ये ये जो है ये महसूस ये हुआ। और उससे ये भी देखा कि किस प्रकार से हम हम जो हैं मेरी अव्यवस्था और जो व्यवस्था है उस पर ध्यान जो है गया। शरीर पर इंद्रियों द्वारा प्राप्त संवेदना को गलत अर्थ देने से शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य किस प्रकार समस्या उत्पन्न करता है, इसे भी महसूस कर पा रहा हूँ। शरीर संवेदना केंद्रित अंधविश्वास मानवीय चिंतन और कार्य व्यवहार को प्रिय हित लाभ के लिए प्रभावित करता है, इसे भी पढ़ने का जो अवसर है, ये लगातार मिल रहा है। शरीर संवेदना को जितना फैल करके देखता हूँ, उतना ही देखने का अर्थात मैं और शरीर का व्यापक के अस्तित्व में होने की ओर ध्यान जो है, ये जा जो है, ये ये रहा है। अभ्यास स्टेपों को स्वयं में देख पाना जो तीसरा पॉइंट है। दोनों अभ्यासों के किसी स्टेपों पर सूचना में अस्पष्टता अब नहीं है सूचना के रूप में। यूएचबी के प्रातःकालीन सत्र में नियमित भाग लेने और दो साप्ताहिक बैठक में भाग लेने से विषय वस्तु की स्पष्टता के साथ परिमार्जन का अवसर मिल रहा है। वर्तमान सत्र में जीने के चारों आयाम में से दो, तीन, चार पर गति और बढ़ी है। विषय वस्तु के अर्थ को जितनी गहराई में ध्यान देते हैं, उतना अधिक जीने में गति बढ़ती जा रही है। जीने के आधार शरीर, सुविधा, संवेदना के स्थान पर संपूर्ण अस्तित्व में होने की ओर ध्यान बढ़ रहा है। जितना समय स्वयं के द्वारा स्वयं को देखने की स्थिति में होता हूँ, उतना समय स्वभाव में होकर परतंत्रता और स्वतंत्रता को भी देख पा रहा हूँ। स्वतंत्रता के भाव के साथ होने से दृष्टा भाव में शरीर अर्थात जड़ जीवन का व्यापक पर भी ध्यान रहता है। इस भाव को प्रतिष्ठित करने में प्रातःकालीन सत्र और साप्ताहिक संवाद का उपकार जो है ये महत्वपूर्ण साबित हो रहा है। नियमित संवाद के साथ जुड़े होने से कई प्रश्नों और समस्याओं का समाधान होते देखता हूँ। विचार के बहाव में कमी आते देख रहा हूँ। इस कमी के कारण पहले की तुलना में स्वयं द्वारा स्वयं और दूसरे को परेशान करने का परिमार्जन भी देख रहा हूँ। अब स्वयं के द्वारा स्वयं के लिए किए गए स्वघात को देखकर किसी बहाना के बजाय उसे स्वीकार करने के लिए के लिए ये प्रेरित जो है ये हो रहा हूँ। एक उदाहरण है कि मैं पहली बार मेरी जो शादी हुई थी तो जो मैं बीए का स्टूडेंट था और मेरी पत्नी जो है ये ये बारहवीं की स्टूडेंट थी। और शादी के तुरंत बाद हम लोग वो भी, वे भी पढ़ती थी और मैं भी पढ़ता था, तो दोनों आदमी हम लोग साथ ही रहना जो है ये शुरू किए थे।
तो स्टूडेंट लाइफ में भी मैं वो किरासन के स्टोव पर खाना थोड़े दिन मैं बनाया और जब पति पत्नी रहने लगे तो फिर जो है वो वो ज़िम्मेदारी जो है आ गई उनके ऊपर। मैंने ज़्यादा ज़िम्मेदारी, मैं भी थोड़ा हाथ जो है वो वो, वो बटाता था लेकिन बहुत कम। पहली बार भैया जो है वो मेरी पत्नी को एक अभी एक कार्यक्रम में जाना को ज़रूरी था तो वो दो दिन से बाहर हैं तो मैं पहली बार वे हमें गैस कैसे जलाया जाता है वे हम हमें सिखाई बताई और मैं पहली बार गैस जला करके जो भी अपना खाना बनाना फिर खाना और बिल्कुल हमें किसी प्रकार की मेरी असहजता जो है ये मन उनके प्रति या स्वयं के ज़िम्मेदारी के, के प्रति भी जो है ये नहीं जो है ये हुई। इस स्वीकारता के बावजूद ऐसा नहीं कि ये हमें हमेशा ऐसा मेरा जो व्यवहार है ये होता है, लेकिन जो परिवारजन की का जो दौर है ये भैया बढ़ता जा रहा है। ऐसी भैया बहुत सारी गलतियाँ जो हैं और संस्कार की ओर ध्यान जो है पहले का भी और वर्तमान पर भी जा रहा जा रहा है। ध्यान जाने पर संबंध व्यवस्था सहअस्तित्व के मंत्र को खंडित करते स्वयं के द्वारा जो है ये पाता हूँ। खंड से अखंड, द्वैत से अद्वैत के रूप में स्वयं को असफल देखता हूँ, क्योंकि ये निरंतरता जो है, ये जो स्वीकार्यता जो है, ये हमेशा है नहीं। लेकिन आप समूह की संगति से परिमार्जन के जो अवसर हैं और अपने इष्ट के साथ जो है, इस स्पष्टता के साथ कि इष्ट मेरा यह है, जो मेरा भ्रम है वो नहीं है, जो जागृति का जो पथ है वो है, इससे जो है इष्ट के प्रति लगातार जो उत्साह उत्साह है वो बढ़ता जा रहा है। चौथा जो भैया बिंदु है, सुख स्वभाव या प्रभाव, इस पर बनी स्पष्टता। मैं शरीर नहीं चैतन्य हूँ, यह शरीर चैतन्य का साधन है। इस ओर नियमित ध्यान जाने से शरीर सुविधा और संवेदना को लेकर अंतर्विरोध काफ़ी कम हो गए हैं। सुविधा से सम्मान पाने का पहले भी मान्यता नहीं थी, लेकिन छात्र जीवन से साहित्य, कला, पत्रकारिता, समाज सेवा से बाहर से भाव पाने और नाम कमाने की ललक जो है वो भैया जो पहले काफ़ी थी, वे लगभग जो हैं वो खत्म जो हैं ये ये हो गए हैं। एक और जो सुविधा को लेकर के जो है वो पहले भी इस तरह से बना, पारिवारिक ऐसी परिस्थिति थी, पृष्ठभूमि थी, तो सुविधा को लेकर के मैं कभी भी ये परेशान नहीं हुआ। और अभी भी मैं उसी चारपाई पर सोता हूँ और मेरा जो पंखा है जो मैं उन्नीस सौ चौरासी में खरीदा था और जो चारपाई मैं ग्रेजुएशन में खरीदा था, उसी चारपाई पर मैं अभी भी सोता हूँ और उसी पंखे के नीचे अभी भी सोता हूँ। लेकिन नाम कमाने का जो ललक था वो भी जो है आप लोगों की संगति से जो है वो कम जो है ये ये हुआ है यूएचबी के विषय वस्तु से जुड़ने के बाद। अब किसी भी सामान्य या छोटी घटना और प्रतिकूलता में प्रभावित होना काफी कम जो है वो हुआ है, लेकिन जटिल प्रतिकूल परिस्थितियों में स्वभाव में स्थित होना अभी भी काफी कमियां जो हैं स्वयं में देख रहा हूं। इस परिस्थिति में सभी मानव को चैतन्य या संबंधी रूप में देखने और प्रस्तुत होने में स्वयं को असफल पाता हूं। इस असफलता में अपनी गहरी मान्यता या संस्कार और पूर्वाभ्यास की ओर ध्यान जाता है। स्वभाव में नहीं होने से संबंध के बजाय विरोध भाव किस प्रकार से मानसिक, शारीरिक, भावनात्मक व्यवस्था को क्षति करते हैं, ये भी स्पष्टतया देख रहा हूं। सुख का आधार स्वभाव है, यही स्वत्व में होना है, यही स्वतंत्रता का प्रमाण भी जो है ये है, इसे देख रहा हूं। स्वयं गति में होने से स्वयं परिवार, समाज, प्रकृति के साथ जिम्मेदारी के साथ कार्य व्यवहार सहज होना महसूस करता हूं। स्वभाव गति में ही गुण, रूप, स्वभाव और धर्म पर ध्यान जाता है। स्वभाव गति में ही स्थूल को भी सूक्ष्म और सूक्ष्म सूक्ष्मतम दृष्टि से देखना सरल लगता है। स्वान्वेषण की प्रक्रिया स्वभाव में ही सहज होना आसान जो है ये लगता है, यही महसूस करता हूं। पांचवा जो बिंदु है, सुख को स्वभाव के रूप में देखना और उसे सुनिश्चित करने के कार्यक्रम। शरीर और जीवन की स्पष्टता के साथ दोनों का व्यापक में होने की ओर नियमित ध्यान जाने से स्वभाव के प्रकाश में जीने, जीना ही सहज स्वीकार्य होने लगा है। इसलिए स्वयं की व्यवस्था में सुविधा और संवेदना का अनुकूल प्रभाव में आवश्यकता का ही ध्यान बना रहता है। शरीर के संरक्षण, पोषण और सदुपयोग का ध्यान लगातार रहता है। अब ऐसे उत्सव और सामाजिक आयोजन में भी भागीदारी कम है, जहां चैतन्य के विकास के लिए कोई सार्थकता और उपयोगिता का अवसर नहीं है। जीव चेतना में जीने वाले के आहार व्यवहार को लेकर प्रतिक्रिया भी तेजी से घट रही है। जिससे पहले जो जहां कोई बलि दी जाती थी या मांस मछली का मार्केट था तो वहां में काफी असहज हो जाता था, लेकिन अब जो है ये प्रतिक्रिया भी जो है स्वयं की प्रतिक्रिया वो काफी जो है ये घटी है। समाज से सेवा का आधार भी जो है शरीर सुविधा संवेदना के प्रिय हित लाभ से सत्य धर्म न्याय में स्थान ले रहा है।
अब स्वयं परिवार समाज की किसी भागीदारी और ज़िम्मेदारी का आधार आत्मीयता और आत्मिक जागृति ही है। किसी खास वर्ग, समूह, समुदाय, लिंग आदि किसी भेद के आधार पर किया जाने वाला सेवा कार्य अब हमें अस्वीकार्य है। अब सर्व शुभ के लिए ही होने वाली सेवा यात्रा में ही गतिशील होना जो है वो मेरे लिए स्वीकार्य है। मेरी जो प्रतिबद्धता है, मैं इससे पहले भी मैं शेयर में, इसे मैं शेयर कर चुक, चुका हूँ, फिर मैं उसको फिर मैं दोहराता हूँ। अपनी समाज समाज सेवा के मूल लक्ष्य सत्य, प्रेम, करुणा के वास्तविक अर्थ की ओर ध्यान जाने से स्वयं और समाज के स्तर पर अपनी इस शरीर यात्रा का सदुपयोग वर्ष दो तक करने के समर्पण का निर्णय है। इसके लिए मानवीय शिक्षा, संस्कार और स्वास्थ्य संयम योजना के लिए अपना संपूर्ण समय देने की ओर के तत्पर हूँ। ये सुपौल और सहरसा जिला मुख्यालय में मेरे पास जो है करीब एक जगह लगभग छह हज़ार स्क्वायर फीट और एक जगह जो है करीब पाँच हज़ार स्क्वायर फीट जो है वो जगह है। ये मैं चाहता हूँ कि इसी दो योजना के लिए वो जो जगह है उसका जो है वो एक केंद्र रूप में जो है ये विकसित हो। अपने क्षेत्र के चयनित शिक्षण संस्थानों और चयनित गाँवों में इस योजना को क्रियान्वित करने की ओर भी प्रयासरत हो और कुछ जो प्रयास है ये शुरू भी जो है ये ये कर दिया हूँ। इस योजना को क्रियान्वयन में मैं यूएचबी जो टीम है, यूएचबी जो परिवार है, मैं चाहूँगा कि आप सबों का हमें जो परामर्श है और जो सहयोग है ये मिले, ये जो है अपेक्षित है। अंत में यूएचबी टीम के प्रति कृतज्ञता के साथ सभी को नमन। वंदनीय गुरु तुल्य जो है गणेश भैया, उनको भी जो है नमन। चंद्रशेखर, सभी को चंद्रशेखर का आभार।
चंद्रशेखर भैया नियमित रूप से सुबह का सत्र अटेंड करते रहे हैं और बड़े ही ध्यान से सुनते हैं पूरी बात को, साथियों से कनेक्ट भी करने का पूरा प्रयास करते हैं। बड़ी सरलता से अपने पूर्व की घटनाओं को लेकर और अभी जो अभ्यास कर रहे हैं उसको जोड़ते हुए रखा। बहुत ही बढ़िया भैया। थोड़ा सा मुझे आपकी शेयरिंग में ये कहना था कि आपकी स्पष्ट रूप से कोई भागीदारी अभी ध्यान में नहीं आई, तो अगर आप वो रखें क्योंकि आपका आगे का क्या कमिटमेंट है और भागीदारी है तो और अच्छा रहेगा।
चंद्रशेखर भैया।
हाँ हाँ भैया, धन्यवाद भैया, बिल्कुल बिल्कुल।
जी। नहीं नहीं आ, कोई भागीदारी आपने अलग से अगर प्लान की है कोई योजनाबद्ध तरीके से क्या भागीदारी आप करना चाहिए?
हाँ भैया हाँ भैया, कुछ जो विद्यालय है और कुछ विद्यालय में जो गतिविधि है ये तो मैं, मैं शुरू कर दिया हूँ। और अभी ये नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं की जो किताब है मध्य प्रदेश में आई है, उसका उसका भी भैया जो एक श्रवण और, और जो मनन है ये चल रहा है। और ये मैं चाह रहा हूँ कि लगभग पाँच विद्यालय जो है और ये चार पाँच गाँव, इसमें जो है मैं अपनी भागीदारी जो है ये सुनिश्चित करूँ।
अच्छा भैया और एक सुपौल में ही आपके गाँव में ही तो एक वर्कशॉप हुआ था ना जो भानु भैया मोती भैया गए थे।
जी जी, भानु भैया ने, ये मोती भैया गए थे।
अच्छा मोती भैया गए थे। तो उसके फॉलोअप में कुछ हो रहा है क्या गाँव में भी?
हाँ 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 भैया, बल्कि भैया मेरी खुद की जो है इस बीच में काफी जो है तीन चार वर्ष से अस्त व्यस्तता जो है वो रही है। बल्कि दो, दोनों बेटियाँ जो हैं वो चंडीगढ़ में रहती हैं, तो अभी ही तीन चार महीने में दो महीने मेरा जो समय है वो भी वो बीता है हरियाणा में ही, तो थोड़ी अस्त व्यस्तता जो है, लेकिन भैया मैं बहुत जल्दी जो है सामान हो जाऊँगा।
अच्छा।
और मुझसे जो बड़े भैया हैं जो हरियाणा में रहते हैं, बल्कि वे भी जो हैं वे वे भी अकेले हैं, बल्कि उनको एक संतान थी, एक लड़का था, उनकी मृत्यु हो गई दो साल पहले, तो बिल्कुल भाभी भी नहीं है, तो थोड़ा उन्हें भी जो है वो, वो, वो मैं उनका भी ध्यान रखना पड़ता है। लेकिन कुल मिलाकर के भैया हम ये योजना है कि ये जो ये विद्यालय के साथ और कुछ जो गाँव है इसके साथ तो भैया मैं स्वास्थ्य संयम का काम और ये शिक्षा संस्कार का काम, ये भैया इस काम में मैं पूरा जो है समर्पित होकर के।
जी नहीं बढ़िया भैया। और मैं तो कहूँगा कि आप अपने साथ एक टीम भी बनाएँ गाँव में तो गाँव में एक अच्छा काम हो सकता है कुछ और यंग साथियों को भी आप जोड़ें।
जी जी जी।
और जो यंग साथी हैं जो अगर मान लीजिए अटेंड कर सकते हैं ऑनलाइन वर्कशॉप तो उनको भी हम लोग ऑनलाइन वर्कशॉप के माध्यम से जोड़ सकते हैं। तो थोड़ा अगर गाँव की व्यवस्था को लेकर वहाँ शिक्षा संस्कार स्वास्थ्य संयम के लिए विधिवत आप योजना बनाएँ और उसके लिए हम लोग कभी अलग से प्लानिंग भी कर सकते हैं है ना?
जी
भगवान भैया भी इसमें साथ में जुड़ सकते हैं।
बिल्कुल। हाँ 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 हाँ, भगवान भैया के साथ साथ बातचीत भी हो रही है, खास करके गाँव।
तो बहुत अच्छा रहेगा। नहीं मेरा मेरा कहना है उसको एक विधिवत योजना का रूप दें। जैसे एक होता है कि इनफॉर्मली हम कभी कुछ कर रहे हैं बट एक विधिवत योजना बने कि हमको इस वर्ष ये ये करना है अगले वर्ष ऐसे करना है शिक्षा में ये करना है स्वास्थ्य में ये करना है।
जी बहुत बढ़िया,
आपकी उम्र अभी कितनी हो गई है?
बहुत बढ़िया। ये उम्र जो है भैया ये उनसठवां है।
उनसठ।
अच्छा अभी तो आप अभी तो आप साठ के भी नहीं हुए हैं।
नहीं नहीं भैया नहीं।
<laughs> तो बहुत बहुत समय आपके पास। जी जी। तो आप थोड़ा ये योजना पे काम करें, है ना, कभी अलग से इस पे बात कर लेंगे। तो क्योंकि कुछ साथी हैं जो गांव की व्यवस्था को लेकर या स्वराज व्यवस्था को लेकर काम कर रहे हैं, और उसमें अगर विधिवत प्लानिंग की जाए और मूल्यांकन किया जाए तो एक सटीक कार्यक्रम निकलेगा उससे।
बिल्कुल ठीक है भैया, बहुत बढ़िया हो गया, बहुत बढ़िया भैया, आभार भैया।